Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे john donne की poem Go And Catch A Falling Star के बारे में। john donne का जन्म 1572 में लंदन में हुआ था और इन्हें मेटाफिजिकल पोएट्स के फाउंडर के रूप में जाना जाता है। इन्हें इंग्लिश लैंग्वेज का ग्रेटेस्ट लव पोएट भी माना जाता है और अपने रिलीजियस वर्स और ट्रीटीज़ के लिए भी john donne फेमस हुए। Go And Catch A Falling Star Donne की पोएम्स की वॉल्यूम सॉन्ग्स एंड सोनेट्स में पब्लिश हुई थी और इस सॉन्ग की थीम औरतों की धोखेबाजी है, जो आयरनिकल सटायरिकल वे में एक्सप्रेस की गई है। पूरी कविता का अभिप्राय ये है कि एक इंसान कई इम्पॉसिबल चीज़ें खोजने की कोशिश करता है, लेकिन सही मायने में एक पतिव्रता और लॉयल औरत ढूंढना ट्रूली इम्पॉसिबल है। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट स्टांजा में john donne कुछ इम्पॉसिबल टास्क करने को कहते हैं। Go and catch a falling star, जाओ और किसी टूटते तारे को पकड़ो। Get with a child a mandrake root, या फिर मैंड्रेक जो एक तरह का पौधा है, इसमें मानव जैसे गुण पाए जाते हैं, उसकी जड़ से बच्चा पैदा करो। तो कैसे हम एक पौधे से बच्चा उगा सकते हैं? ये इम्पॉसिबल है। Tell me where all past years are, मुझे बताओ कि पिछले सारे वर्ष कहाँ चले गए। यानी समय बीतता है ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन वो बीता हुआ समय कहाँ गया, क्या ये कोई बता सकता है? और who cleft the devil's foot, या फिर यही बता दो कि डेविल के, शैतान के पैर किसने कटे हुए बनाए या चीरे। ठीक ऐसे ही हिंदू माइथोलॉजी में शैतान के पैर उल्टे रहते हैं, तो क्रिश्चियनिटी में बीच से चीरे हुए या कटे हुए रहते हैं। Teach me to hear mermaids singing, मुझे जलपरियों का संगीत सुनना सिखाओ, लेकिन जलपरियों का तो वास्तविक अस्तित्व ही नहीं है, तो कोई कैसे उसका गाना सुन सकता है। और to keep off envy's stinging, envy's stinging यानी the pain caused by envy, यानी मानव के स्वभाव में ऐसा चेंज लाकर दिखाओ कि उसे ईर्ष्या या जलन ना हो, ईर्ष्या का डंक ना चुभे। And find what wind serves to advance an honest mind, और खोजो कि कौन सी परिस्थिति किसी ईमानदार व्यक्ति की उन्नति में सहायक होती है, या कोई आदमी ईमानदार क्यों है, इसके कारणों को मालूम करो। तो ये सारे जितने काम पोएट ने बताए इम्पॉसिबल हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट स्टांजा में क्या है। If thou beest born to strange sights, things invisible to see, दाउ मीन्स तुम या तुम्हारा, यानी अगर तुम्हारा जन्म स्ट्रेंज चीज़ों को देखने के लिए हुआ है या यदि तुम्हें अद्भुत दृश्य देखने की स्ट्रॉन्ग डिज़ायर है, ride ten thousand days and nights till age snow white hairs on thee, यानी ऊपर जितने टास्क बताए गए हैं उनको पूरा करने के लिए और एक निष्ठावान स्त्री की खोज में दस हज़ार दिन और रात तक यात्रा की जाए, तब तक कि जब तक बाल बिल्कुल बर्फ से सफ़ेद ना हो जाए। Though when thou returnest will tell me, और तब भी जब यात्रा पर से तुम लौटोगे मुझे बताओगे। All strange wonders that befell thee and swear nowhere lives a woman true and fair, यानी जब यात्रा पर से लौटोगे तो हो सकता है इतनी महान खोज करने वाले को अन्य स्ट्रेंज चीज़ें दिख सकती हैं या मिल सकती हैं, लेकिन कसम से कहीं भी ऐसी औरत नहीं मिलेगी जो सुंदर भी हो और निष्ठावान भी। यानी पोएट ये कहना चाहते हैं कि कोई भी स्त्री तभी स्थिर होती है या निष्ठावान हो सकती है जब उससे प्यार करने वाला कोई नहीं हो। रूपवान स्त्री जो हर समय प्रशंसा पाती रहती है वो किसी एक लवर के लिए लॉयल नहीं हो सकती। नेक्स्ट और लास्ट स्टांजा में पोएट कहते हैं, if thou findest one let me know, कि अगर तुम्हें ऐसी औरत मिल जाती है जो सुंदर और वफादार दोनों हो तो मुझे बताना। Such a pilgrimage were sweet yet do not I would not go, कि ऐसी स्त्री के पास जाना तो किसी पवित्र तीर्थ यात्रा पर जाने जैसा होगा। ऐसी औरत पूजा और उपासना के लायक है। लेकिन फिर पोएट को ध्यान होता है कि ऐसी यात्रा पर जाना व्यर्थ होगा, कि मैं नहीं जाऊंगा। Though at next door we might meet, हो सकता है कि अगले दरवाजे पर ही वो मुझे मिल जाए, यानी यात्रा कितनी ही छोटी क्यों ना हो मैं नहीं जाऊंगा। Though she were true when you met her and last till you write your letter, हो सकता है कि जब तुम उससे मिले हो वो सही हो, निष्ठावान हो, पर जब तक में तुम उसे कोई पत्र लिखोगे, yet she will be false ere I come to two or three, यानी जब तक मैं उसे पत्र लिखोगे वो गलत हो जाएगी, उसके दो या तीन प्रेमी रह चुके होंगे। यानी कि स्त्री की स्थिरता अल्पकाल की ही होती है और उस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। और इस तरह से पोएम ख़त्म हो जाती है। Thank you.